Hello everyone and welcome to the Testbook super coaching platform. आप सभी का Testbook सुपर कोचिंग प्लेटफॉर्म पे स्वागत है। सो दोस्तों, आप में से बहुत सारे ऐसे विद्यार्थी हैं जो लोग लगातार कई बार नेट क्वालिफाई कर चुके हैं परंतु जेआरएफ तक नहीं पहुंच पा रहे। ओके, एक अटेम्प्ट, दो अटेम्प्ट, तीन अटेम्प्ट, कुछ लोगों के तो चार या चार चार पांच पांच अटेम्प्ट हो चुके हैं और नेट क्वालिफाई हर बार हो जाता है बट जेआरएफ नहीं हो पाता है। ओके, और वो अपने आप में बहुत दुख भरी चीज होती है because आप सभी की इच्छा होती है कि जेआरएफ से निपटे आप, उसके बाद जो है अपना पीएचडी रिसर्च वगैरह इन सब चीजों में आप लग सके। बट ये जो एक अड़चन है जो लगातार आपको परेशान करते रहती है, उसके बारे में थोड़ा सा हम बात करेंगे कि क्या वो कारण है जिसके चलते अक्सर जो है आप नेट तक तो पहुंच जाते हैं बट जेआरएफ आपके के नसीब में नहीं लग पाता, आपका जेआरएफ तक नंबर नहीं लग पाता। तो वो सारे कारण जो है आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं। ओके, चलिए, तो सबसे पहले तो आप सभी से रिक्वेस्ट है कि एक बार प्लीज Testbook सुपर कोचिंग के यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एंड साथ साथ टेलीग्राम ग्रुप को भी जरूर ज्वाइन कर लीजिए because ये टेलीग्राम ग्रुप पे ही रेगुलर आपकी जो भी क्लासेस की अपडेट्स हैं, जो लाइव क्लासेस होती है, जो भी चीजें हैं, सब कुछ आपको यहाँ पे टेलीग्राम पे मिलते रहता है। ठीक है, पीडीएफ्स है, क्वेश्चन प्रैक्टिस है, मॉक टेस्ट है बेसिकली, या फिर क्विजेज है, ये सब चीजें जो है आपको टेलीग्राम ग्रुप पे मिलते रहते हैं। ओके, चलिए नाउ अच्छा, एक बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट है आप सभी के लिए कि एक वर्कशॉप कंडक्ट कर रहे हैं हम लोग। ठीक है, सारी फैकल्टीज मिलकर, Testbook सुपर कोचिंग की सारी फैकल्टी मिलकर एक वर्कशॉप कंडक्ट कर रहे हैं फिफ्थ ऑफ अक्टूबर को बारह बजे, दिन में बारह बजे। सो इसके लिए आप रजिस्टर कर सकते हैं। इसको रजिस्टर करने के लिए जो लिंक है, जो गूगल फॉर्म की लिंक है, वो आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, कमेंट में भी मिल जाएगी, ठीक है, और लाइव चैट में भी जहां पे आप देख रहे हैं वहां पे ये पिन्ड मैसेज में आपको रजिस्टर के लिए लिंक, ठीक है, रजिस्ट्रेशन करने के लिंक जो है आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, कमेंट में भी और साथ साथ जो चैट चल रहा है वहां पे भी आपको पिन रूप में मिल जाएगी। ठीक है, तो ये वर्कशॉप बहुत जरूरी है। जो भी दिसंबर दो हज़ार तेईस का एग्जाम टारगेट कर रहे हैं, ठीक है, उनके लिए एक स्पेशल वर्कशॉप रखी है जहां पे आपके जितने भी काइंड ऑफ डाउट्स है, ठीक है, वो सॉल्व हो जाएंगे, आपके टिप्स एंड ट्रिक्स बता दी जाएंगे एग्जाम प्रिपरेशन के लिए। और मतलब एक वर्कशॉप, एक पूरा UGC NET एग्जामिनेशन दिसंबर को हमको कैसे टारगेट करना है, वो सारी स्ट्रेटजी, जो भी आपके मेजर सवाल होते हैं, टाइम मैनेजमेंट की बात हुई है, ठीक है, लास्ट मोमेंट स्ट्रेटजी क्या होनी चाहिए, सारी बातें इस स्पेशल वर्कशॉप में होने वाली है। और मैक्सिमम फैकल्टी जो है Testbook सुपर कोचिंग के वो इस वर्कशॉप में आएंगे। और ये वर्कशॉप यूट्यूब पे नहीं, ये होगी Testbook ऐप पर। ओके, फ्री है सबके लिए, Testbook ऐप पर ये वर्कशॉप की जाएगी। सो आप सभी को ध्यान रखना है। रजिस्ट्रेशन लिंक आपको मिल जाएगी, बाकी टेलीग्राम ग्रुप वगैरह पे आप लोग जुड़े तो ऑटोमेटिकली आपके पास लिंक पहुंच जाएगा जुड़ने के लिए। ठीक है, फाइन। चलिए, सो अब जरा बात करते हैं, हमारा जो मेन मुद्दा है कि नेट हो रहा है बट जेआरएफ नहीं हो रहा है, तो ये ऐसा क्यों? उसे कुछ कारण है दोस्तों। ओके, कारण क्या है? सबसे पहले कारण जब आप समझ लेंगे तभी आप उसका सॉल्यूशन निकाल पाएंगे। ओके, because समस्या में ही समाधान छुपा होता है। आप सभी को पता है कि जो समस्याएं होती है उनको अगर हम सही कर ले, उनको सॉर्ट आउट कर ले तो समाधान निकल जाते हैं और चीजें आप जैसा चाहते हैं वैसा हो जाएगी। ठीक है, तो हम जरा कारण समझते हैं। सबसे पहला कारण है lack of appropriate and exam oriented resources.
कि जब आप जिन चीजों से पढ़ रहे हैं वो शायद तक जिन किताबों का उपयोग कर रहे हैं, जिन नोट्स का उपयोग कर रहे हैं, शायद तो वो इतने एग्जाम ओरिएंटेड नहीं है, वो एग्जाम के परिप्रेक्ष्य से नहीं बने, या फिर आप कुछ गलत चीजें पढ़ रहे हैं, ठीक है, जो शायद तक एग्जाम में नहीं आता, मतलब आपका एग्जाम ओरिएंटेशन कहीं ना कहीं वो चीज कमी रह जा रही है, मतलब उतना तो पढ़ रहे हैं बट जेआरएफ लायक जो है आपको जिस लेवल के जिस अपग्रेडेड नोट्स होने चाहिए या फिर क्लासेस होनी चाहिए या फिर बोल सकते हैं हम जो बुक्स वगैरह जो आप रेफर कर रहे हैं वो उतनी क्वालिटी वाली नहीं है, या फिर आ, हो सकता है कि बुक्स में से कुछ ऐसी चीजें पढ़ रहे हैं जो शायद तक एग्जाम के लिए यूजफुल नहीं है। नाउ नेक्स्ट पार्ट आता है lack of appropriate attention to the paper one. ये अपने आप में एक क्रूशियल फैक्टर है कि अगर प्रिपरेशन के टाइम पे पेपर वन पे सही तरीके से ध्यान नहीं दिया तो वो चार पांच क्वेश्चन जो वहां पेपर कम में वन कम होते ना कि आप जो पेपर उन्हें कम से कम थर्टी से थर्टी फाइव तक सही करने चाहिए थे, आपने किए बीस से पच्चीस, ठीक है। अक्सर अधिकतर वो स्टूडेंट है, मैं बता सकता हूं कि जिनका बार बार नेट हो रहा है बट जेआरएफ नहीं हो रहा, उनमें से मैक्सिमम स्टूडेंट्स वही है जिनका पेपर वन बड़ा वीक है और वो पेपर वन में मेहनत नहीं करते, ठीक है। तो पेपर वन जो है आखिरी में आपको कम से कम पांच छह मार्क्स जो है पांच छह क्वेश्चन पीछे कर देगा, और वही जो खाई है वो वही उतना ही डिफरेंस है नेट और जेआरएफ का। तो पेपर वन पे भी थोड़ा सा आपको अटेंशन हमेशा से रखना है, ये एक बहुत बड़ा रीजन है जो कि मेजर फैक्टर है। मैं बोल सकता हूँ सेवेंटी टू एट्टी परसेंट स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो पेपर वन के चलते जो है अपना नेट जेआरएफ जेआरएफ बेसिकली खोलते हैं, ठीक है। तीसरा पॉइंट आता है lack of exam oriented question practice and mock. ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है कि जैसा एग्जाम है, एग्जाम में जैसा पैटर्न चेंज हो रहा है उसके अकॉर्डिंग अगर आप मॉक क्वेश्चंस करेंगे, क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे, वो तभी आपको सक्सेस मिलेगा। नहीं तो आप जो प्रैक्टिस है अगर लोअर लेवल के क्वेश्चंस ही कर रहे हैं तो डेफिनेटली आप एग्जाम में आप कितनी प्रैक्टिस करके आपने मॉक में बहुत अच्छा स्कोर किया, बट वो मॉक उस एग्जाम के ओरिएंटेड था ही नहीं, उतना ज्यादा अच्छे क्वेश्चन थे ही नहीं। प्रैक्टिस, ठीक है, सो प्रैक्टिस बहुत अच्छे सोर्स से करना बहुत आवश्यक है। Testbook पे आपको बहुत सारे प्रैक्टिस सेट्स मिल जाएंगे, ठीक है, मॉक टेस्ट वगैरह आपको जो है अवेलेबल है, वहां पे टेस्ट सीरीज वगैरह में लगा सकते हैं, सब्सक्रिप्शन के अंदर अवेलेबल है, सो वो भी आप ज्वाइन कीजिए। देन थर्ड चीज आती है lack of proper mentorship. This is very important because a teacher guides you to the path of success, okay, toward the path of success कि भाई कैसे, बिकॉज टीचर का अपना एक्सपीरियंस, उन्होंने देखा है कि अच्छा क्या क्या चीजें प्रॉब्लम्स आती हैं, कैसे कैसे किसी सब्जेक्ट को कैसे कवर करना है और किन चीजों पर ध्यान देना है, किस, किसको आप इग्नोर कर सकते हैं। तो ये जो एक मेंटरशिप है वो बहुत ज्यादा बड़ा रोल प्ले करती है। तो you need a proper guidance. हम सेल्फ स्टडी करते हैं, that's a good thing, self study करनी बुरी, बुरी बात नहीं है, बट उस सेल्फ स्टडी में जब किसी की मेंटरशिप मिल जाती है, कोई, कोई टीचर आपको गाइड करने लगे, ठीक है, क्लासेस आप ले रहे हैं, तो हर टॉपिक को पढ़ते टाइम आपको ये पता चलते रहता है कि यहां से कैसा क्वेश्चन आ सकता है और आप एग्जाम फोकस्ड रहेंगे, ठीक है। एंड लास्ट पॉइंट जो but not the least, lack of appropriate revision plan. This is the most crucial, I would say कि इन पांचों पॉइंट में सबसे क्रूशियल अगर ये है तो वो है ये वाला पॉइंट कि you study, you study and you study but you don't get appropriate time to revise. Okay, कि आप पढ़ते हैं, पढ़ते जाते हैं, पढ़ते जाते हैं, बट रिवीजन का अप्रोप्रिएट प्लान नहीं बनाते, बिकॉज जब तक रिवीजन नहीं तब तक आपका क्या नहीं होगा, कॉन्फिडेंस नहीं होगा आएगा, ठीक है। अगर अप्रोप्रिएट दो तीन बार रिवीजन कर लिया, जो भी नया पढ़ा है, ठीक है, उसको अगर अप्रोप्रिएटली रिवाइज कर लिया तो ऑटोमेटिकली क्या होगा, आपको कॉन्फिडेंस होगा, और कॉन्फिडेंस होगा तो डेफिनेटली एग्जाम हॉल में आप घबराएंगे नहीं, क्वेश्चन से डरेंगे नहीं और कॉन्फिडेंस से आंसर टिक करेंगे। नहीं तो दखन मोस्ट ऑफ द टाइम ये भी होता है कि चार पांच क्वेश्चन इसलिए गलत हैं बिकॉज कंफ्यूजन कि यार ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है, okay, that complexness, that perplexness that you face while attempting the question, यार ए लगाऊं कि बी लगाऊं, मतलब कंफ्यूजन है थोड़ी बहुत भी, वो क्यों आ रही है, रिवीजन नहीं हुआ, ठीक है। बुक्स है, ऑथर्स, इतनी सारी फैक्चुअल चीजें जो कि आपको याद करनी है, और इसलिए जो भी पढ़ रहे हैं उसका अप्रोप्रिएट रिवीजन, तो ये सारी चीजें भी बहुत इंपॉर्टेंट है। और इन सभी के लिए एक मैं आपको और बहुत अच्छा इलाज है, सब आप बोलेंगे सर आपने कारण तो बता दिया कि ये समस्याएं हैं, बट समाधान क्या है? समाधान सीधी बात है, इन पर वर्क करना और इन सब पे एक साथ वर्क करने का एक बहुत अच्छा तरीका है आपके पास, जो आपके बूस्टर कोर्सेज है, ठीक है, जो लाइव बूस्टर कोर्सेज जो कि स्टार्ट हो रहे हैं टेंथ ऑफ अक्टूबर से, ये इसी तरीके से डिजाइन किए गए हैं कि आपकी प्रिपरेशन को बूस्ट कर दिया जाए। आपने जितना भी पढ़ा उसमें और थोड़ा सा चार्ज लगा दिया, इससे आप जेआरएफ तक, ओके, इसका नाम इसीलिए जेआरएफ बूस्टर रखा गया है कि आपको जो जेआरएफ तक पहुंचने का आपका ऑब्जेक्टिव है वहां तक आप पहुंच सके। और इसी उद्देश्य से जेआरएफ बूस्टर कोर्सेज जो है बहुत सारे सब्जेक्ट्स में हम लोग लॉन्च कर रहे हैं, Paper 1 के लिए भी, पेपर पेपर अच्छा हाँ, वन मोर थिंग, जब आप सब्सक्रिप्शन लेंगे, अच्छा एक चीज मैंने आपको ऑलरेडी, जैसे कि Paper 1 में कमी है, ठीक है, आपका रिवीजन नहीं है, तो ये सारी देखिए रिवीजन भी प्रॉपर जब जेआरएफ बूस्टर में हम पढ़ेंगे तो वो सारी इंपॉर्टेंट टॉपिक का रिवीजन होगा with the help of questions practice, okay. और Paper 1 भी आपका कवर हो जाएगा, बिकॉज यूजुअली होता है कि पहले Paper 1 नहीं पढ़ा, चलिए एग्जाम के टाइम पढ़ लेंगे, तो कम से कम ठीक है जेआरएफ बूस्टर के थ्रू ही आपको, बिकॉज Paper 1 की क्लासेस मिलेंगी, ठीक है। आप जो सब्सक्रिप्शन लेंगे Testbook सुपर कोचिंग पर, उसमें आपको Paper 1 की क्लासेस भी देखनी है, जेआरएफ बूस्टर की, Paper 2 की भी देखनी है, तो आपका वो टेंशन भी खत्म कि अच्छा मेरा Paper 1 अच्छे से प्रॉपरली कवर हुआ कि नहीं, और प्रॉपर आपको मेंटरशिप मिली रही फैकल्टीज की, क्वेश्चन प्रैक्टिस सब्सक्रिप्शन के अंदर आपको मॉक टेस्ट लगाने के लिए मिल जाएंगे, ठीक है, सारे के सारे मॉक टेस्ट मिल जाएंगे, क्लासेस में क्वेश्चन प्रैक्टिस करवाई जाएगी। तो ये जितनी भी प्रॉब्लम है एग्जाम ओरिएंटेड रिसोर्सेज, तो ये पांचों जो प्रॉब्लम है, इन पांचों प्रॉब्लम का समाधान जो है आपको जेआरएफ बूस्टर कोर्स में मिल जाएगा, ठीक है। सो बस आप सभी से मेरा रिक्वेस्ट है कि प्लीज बार बार ये जो चक्कर है ना कि नेट हो रहा है, नेट हो रहा है, जेआरएफ नहीं हो रहा है, इस चक्कर, ये साइकिल जो है इसको खत्म कीजिए। एक बार ढंग से सही मेंटरशिप में, सही गाइडेंस से, सही रिसोर्सेज के साथ प्रिपरेशन कीजिए और जेआरएफ को लेकर इस इस जो झंझट है, ये साइकिल से निकल के आगे की अपना भविष्य बनाइए। Because UGC NET examination is just a qualification. JRF जो है वो आपको स्कॉलरशिप देगा, बट उसके आगे भी जो आपको बढ़ना है, you have to fight for the assistant professor, वो एक अपनी अलग लड़ाई है। तो इसलिए आप सभी से रिक्वेस्ट है कि ज्यादा विलंब ना हो, बार बार ये जो आप अटक रहे, तो जो भी छोटी मोटी कमियां हैं उसको फटाफट सुधारिए, ठीक है। हेल्प लगती है, फैकल्टीज की हेल्प लीजिए, टीचर से गाइडेंस लीजिए और अपनी प्रिपरेशन को फटाफट इस लायक कर दीजिए कि जेआरएफ डेफिनेटली आपका हो जाए, ठीक है। और सिंगल सब्सक्रिप्शन में आपको वो सारी चीजें मिल जाएंगी जो आपको रिक्वायर्ड है आपको इस एग्जाम को क्रैक करने के लिए, proper guidance, proper notes, classes, everything, mock test, study notes, everything, fine. चलिए दोस्तों, तो इसी के साथ ये वाला वीडियो मैं यहाँ समाप्त करता हूँ। एक बार फिर से याद दिलाता हूँ कि आपके लिए एक वर्कशॉप रखी गई है, ठीक है। वर्कशॉप है फिफ्थ अक्टूबर को, पांच अक्टूबर को दिन में बारह बजे वर्कशॉप होगी। उसकी लिंक जो है यहाँ पे दे दी गई है। आप अपने क्वेश्चंस वगैरह भी, आपकी जो समस्या है वो भी डाल सकते हैं वहां पे। तो रजिस्टर कर लीजिए फटाफट वर्कशॉप के लिए, लिंक जो है अवेलेबल है आपके टेलीग्राम बेसिकली टेलीग्राम ग्रुप वगैरह पे मिल जाएगी, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी है, कमेंट बॉक्स में भी है, चैट पर भी है। आप फटाफट क्लिक करके उस गूगल फॉर्म को जरूर भर दीजिएगा, ये गारंटी से ध्यान रखिए सभी लोग, ठीक है। ओके गाइस, सो फर्स्ट इसी के साथ आज का ये वीडियो यहीं समाप्त करता हूं। आई होप कि जो मैंने बातें बताई वो आपको क्लियर हो गई होंगी। So thank you for watching this video, please do share this video with your friends also, ठीक है। आपके बहुत सारे ऐसे दोस्त हैं जो इन सब चीजों को लेकर बहुत परेशान है, कई बार से प्रयास कर रहे हैं बट नेट जेआरएफ नहीं हो पा रहा है, ठीक है। जेआरएफ नहीं हो पा रहा है, नेट तो हो जाता है बट जेआरएफ नहीं हो पाता है, तो उनकी उन सभी के लिए ये वीडियो बहुत महत्वपूर्ण है, तो उन तक बिल्कुल जरूर उसको पहुंचाइए, ठीक है। Thank you so much.